Good morning and welcome back to my new video. तो ये वीडियो वहीं से शुरू हो रहा है जहाँ से इससे पहले वाला वीडियो ख़त्म हुआ था, यानी कि जन्माष्टमी वाला दिन है। और सुबह नहा धो के सबसे पहले जो है मैंने आज पूजा की थी और उसके बाद यहाँ पर मैं दूध गर्म करने के लिए चढ़ा रही हूँ। तो आज स्पेशली मैंने गाय का दूध मंगवाया था। वैसे मेरे यहाँ बफेलो मिल्क आता है, लेकिन आज जो है ना मैंने ये गाय का जो है दूध मंगाया था, ये भी मिल्क बास्केट से ही मंगाया था, क्योंकि मुझे ना शाम को जो है खीर बनानी थी प्रसाद के लिए, तो इस वजह से। अच्छा, ये, ये गाय का दूध ना थोड़ा सा कॉस्टली मिलता है मिल्क बास्केट में ही, और आ, मतलब थोड़ा क्या इतना कॉस्टली होता है कि जितने में मैंने ये दो लीटर मंगाया है इतने में चार लीटर बफेलो मिल्क आता है। और ये आप लोगों के साथ इसलिए शेयर कर रही हूँ क्योंकि आप लोग पूछते ही हैं कि दी कितने रुपए लीटर मंगाया, तो अगर आपको भी मंगाना है तो आप भी जो है मिल्क बास्केट से ये मंगवा सकते हैं। खैर उधर जो है दूध बॉईल करने के लिए मैंने चढ़ा दिया है और साथ में चढ़ा दी है चाय। तो अभी मैं अपने लिए और वंशिका के पापा के लिए चाय बनाऊंगी। तो घर में सिर्फ मेरा ही व्रत है, वंशिका के पापा का व्रत नहीं है और किसी का भी नहीं है, मतलब बच्चे तो खैर रखते ही नहीं है, उनका भी नहीं है क्योंकि उनकी कुछ मेडिसिन चल रही है इस वजह से। अब यहाँ पर देखिए जब तक जो है चाय बन रही थी तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इस टाइम पे जो है कपड़े लगा दूँ, क्योंकि मैंने ना घर के कोई भी काम नहीं किए थे। मेरा पहला यही था कि सुबह उठ के नहा धो के मुझे पूजा पहले करनी है, बाकी के काम धीरे धीरे होते रहेंगे, क्योंकि छुट्टी थी, सब लोग घर पे ही थे इस वजह से। अब उधर चाय वगैरह हमने पी ली थी, उसके बाद अब मैं आई हूँ घर की क्लीनिंग करने के लिए। तो सबसे पहले जो है मैं डस्टिंग करूँगी और इस टेबल पे बहुत ज़्यादा जो है ना हाथों के निशान थे, तो बच्चे ना यहीं पर बैठे रहते हैं, तो इस टेबल पे बहुत ज़्यादा हाथ लगाते हैं वो, तो पूरे जो है ना उंगलियों के निशान छपे हुए थे। तो मैंने इसमें ना खूब सारा कॉलिन डाल के और अच्छे से जो है इसको क्लीन कर दिया है। और उसके बाद फिर मैंने ये जो टीवी कैबिनेट है ये वाला एरिया क्लीन किया। तो ये तो हमारी जो डेली की मोटी मोटी सी सफाई होती है, ये रोज़ की ही सफाई है रोज़मर्रा की, और ये करनी भी पड़ती है क्योंकि यहाँ ये ना ब्लैक कलर का है तो यहाँ पर ना एकदम से धूल दिखती है बहुत जल्दी। मतलब अगर एक भी दिन यहाँ छोड़ दिया ना तो यहाँ ऐसा लगता है कि धूल की परतें जम गई हों। तो इस वजह से इस वाले एरिए में तो डेली ही कपड़ा जो है वो मारना ही पड़ता है। बस उसके बाद मैंने यहाँ पर जो है जल्दी से झाड़ू लगाना शुरू कर दिया है और जो ग्रॉसरी का आइटम आया था वो भी जो है मैंने नहीं समेटा था क्योंकि आप लोगों के साथ मुझे शेयर करना था। तो मैंने सोचा चलो पहले शेयर करूँगी, उसके बाद ही सारी चीज़ों को समेटूँगी। तो आगे जो है वीडियो में आप लोगों के साथ सारी चीज़ें शेयर करने वाली हूँ मैं। तो सबसे पहले जो है झाड़ू लगा लेते हैं और उसके साथ साथ ही जो है भजन चल रहे थे। तो भाई जन्माष्टमी का दिन है तो कान्हा जी के भजन चल रहे थे। पूरा दिन जो है मैंने भजन ही सुने हैं। नॉर्मली मैं भजन थोड़ी देर के लिए लगाती हूँ और फिर मेरे जो है ना गाने चलते हैं, लेकिन ये वाला दिन था जिस दिन जो है जब तक भी मैंने अपना काम किया है सारा, तब तक सिर्फ़ और सिर्फ मैंने भजन ही सुने हैं।
अब इधर जो है ना मैं लगा रही हूँ पोछा और पोछा मैं लगा रही हूँ हाथ से। तो जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि हफ़्ते में दो तीन दिन तो मैं हाथ से ज़रूर पोछा मारती हूँ। और व्रत वाले दिन मैंने देखा है कि एक अलग सी एनर्जी जो है ना वो फ़ील होती है। हम लोग खाना खाते हैं ना, इनफैक्ट खाना खा के हम लोगों को आलस आता है और जितना खाली पेट रहते हैं ना, स्पेशली व्रत वाले दिन, उस दिन तो ऐसा रहता है कि हम न जाने कितने काम कर लेंगे। और मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था, जन्माष्टमी वाला पूरा दिन, मतलब रात के साढ़े बारह पौने एक तक जो है पूरा दिन बिज़ी थी मैं। हालांकि घर के ही कामों में बिज़ी थी, बट Nonstop मैंने काम किया है बिना रुके। तो बहुत अच्छा लग रहा था, बिल्कुल भी ऐसा लो फील नहीं कर रही थी मैं। तो भगवान ना व्रत वाले दिन एक अलग सी ही एनर्जी दे देते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने जो है जल्दी से हाथ से घर में पोछा लगा लिया और हाथ से पोछा लगा के ना घर ऐसा चमक जाता है ना बिल्कुल शीशे की तरह। अच्छा, किचन वगैरह मैंने अभी क्लीन नहीं की थी, तो उसके बाद जो है मैंने लंच की भी तैयारी साथ के साथ ही कर दी थी, क्योंकि क्या होता है ना कि फिर ये था कि मुझे शाम की भी तैयारी करनी थी, तो इस वजह से लंच की तैयारी करी मैंने। तो सोचा कि बर्तन मैं बाद में ही धोऊंगी, इकट्ठे ही अब धोने वाली हूँ बर्तन। तो उससे पहले जो है ये कपड़े धुल गए थे जो मैंने सुबह लगाए थे, उसके बाद दूसरी बार के कपड़े जो है मैंने लगा दिए हैं। और बारिश का वेट हो रहा था, और जब आप लोग <laughs> कमेंट करते हैं ना कि दीदी यहाँ तीन दिन से बारिश हो रही है, चार दिन से बारिश हो रही है, तो सुन के ऐसा लगता है कि काश यहाँ पर भी ऐसा ही होता कि तीन चार दिन लगातार बारिश होती। हुई थी बारिश जन्माष्टमी वाले दिन, लेकिन दो दो तीन तीन मिनट के लिए हो रही थी और उसके बाद ना अचानक से धूप निकल रही थी, मतलब धूप और बारिश ऐसा मौसम था। एक जो लगातार वाली बारिश है उसके लिए तो सच में हम लोग तरस गए हैं। और हर बार आप लोगों से यही बात बोलती हूँ मैं कि हम लोग बारिश के लिए वाकई बहुत ज़्यादा तरस गए हैं। दिल्ली में तक बारिश होती है, नोएडा में कहीं कहीं जगह पे बहुत तेज़ बारिश होती है, कहीं पर तो पता ही नहीं चलता है। अच्छा, उधर कपड़े सुखा के मैं आ गई थी और अब मैं करने वाली हूँ एक बहुत अच्छा काम जो कि मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो सुबह ना मैंने भगवान जी के लिए कुछ गुलाब के फूल मंगवाए थे, तो मंदिर में मुझे जितने चढ़ाने थे मैं चढ़ा चुकी थी। उसके बाद ना मैंने यहाँ पर ये जो आ, मैंने दिवाली के दिन ख़रीदा था ये बाउल कांच का, तो इसमें पानी डाला है थोड़ा सा ना मैंने इसमें जो फ्रेगनेंस वाला ऑयल होता है ना वो डाल दिया था। और उसके बाद मैंने इसमें डाल दी है गुलाब की पंखुड़ियाँ, बहुत अच्छी खुशबू आ रही थी।
हेलो एवरीवन, गुड आफ्टरनून। तो जी आज है जन्माष्टमी का दिन, तो सबसे पहले तो आप सभी को जन्माष्टमी की ढेर सारी बधाइयाँ, हैप्पी जन्माष्टमी आप सभी को। तो दोपहर के ठीक तीन बज गए हैं और मैं आज सुबह से लगी हुई हूँ, मतलब ज़रा सा भी रेस्ट नहीं है मेरे लिए सुबह से ही, क्योंकि ना मैं कल तैयारी करने वाली थी जन्माष्टमी की, बट नहीं कर पाई किसी वजह से, तो आज ही मुझे सारी चीज़ें करनी है। तो आज मेरा व्रत है, बाकी किसी का नहीं है। तो बस सबसे पहले तो आज मैं आपको अपना ग्रॉसरी जो है वो दिखाने वाली हूँ, जो हम कल grocery shopping करके लेकर आए थे। देखिए पूरी टेबल भरी हुई है, मैंने सारा सामान इसीलिए जो है लगा दिया है कि मैं आपको अच्छे से इसको दिखा पाऊँ। और उसके बाद मुझे जो है ना अभी जो पंचमेवा पाक होता है वो बनाना है शाम के लिए, और फिर मैं शाम के खाने की भी तैयारी करूँगी क्योंकि मुझे आज थोड़ी सी ज़्यादा चीज़ें बनानी है इस वजह से। तो सुबह से तो अभी पहले बच्चों को नाश्ता कराया, फिर जो है इनका लंच वगैरह बना के मैंने रख दिया था कि ये लोग खाएंगे। तो जो भी प्रसाद वगैरह है उसको बनाने से पहले मुझे किचन सारी क्लीन करनी है, क्योंकि पहले किचन क्लीन करूँगी, सारे जूठे बर्तन धोऊंगी, उसके बाद ही मैं ये सारी चीज़ें जो है ना रेडी करूँगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने तैयारी तो कर ली है, ये पांच तरीके के जो मेवे हैं वो निकाल के रख लिए हैं साइड में, तो इनसे ही मैं बनाने वाली हूँ। तो चलिए सबसे पहले आपको इस महीने का जो भी मैंने ग्रॉसरी की शॉपिंग की है वो दिखा देती हूँ।
तो इस महीने की grocery shopping कुछ ये है, जो कि एक महीने नहीं हमारी दो महीने चलती है। हम चार लोगों में इतना सामान आराम से दो महीने चलता है। कुछ चीज़ें हैं जो ख़त्म हो जाती है जल्दी। तो ये यहाँ पर ली है मेथी, साथ में मैंने अजवाइन ली है। इस बार मैंने ये चिली फ्लेक्स भी लिए क्योंकि किसी किसी चीज़ में काफ़ी अच्छे लगते हैं। साथ में मैंने ये हल्दी पाउडर लिया है और ये साबुत लाल मिर्च, ये मेरे पास कभी भी नहीं होती है, तो ये मैंने इस बार जैसी मुझे दिखी तुरंत ले ली। साथ में मैंने ये सांभर मसाला लिया है जो कि डी मार्ट वालों का ही है, सारी शॉपिंग डी मार्ट से ही हुई है। ये गाय का घी मैं लेकर आई हूँ जो प्रसाद वगैरह बनना है उसके लिए। और इस तरफ मैं आपको दिखा दूँ कि ये हार्पिक है वॉशरूम के लिए, साथ में है डिटॉल और ये घड़ी, एक सोप जो कि बाथरूम में रखना पड़ता है, और साथ में ये डिटॉल के चार साबुन, दो कोलगेट हैं और ये है पतंजलि का बर्तन वॉश करने का साबुन है, ये फ्लशमैटिक है। और एक ये स्कॉच ब्राइट का मैं वाइपर लेकर आई हूँ किचन के लिए, ये चाहिए था मुझे, मेरा पहला वाला वाइपर ख़राब हो गया था इस वजह से। और साथ में आया है ये डिटॉल का हैंड वॉश, सॉरी डिटॉल का हैंड वॉश। और एक ये बर्तन धोने के लिए मैं रिफ्लेक्ट करके कोई ब्रांड है इसका लेकर आई हूँ, ये जेल यूज़ नहीं किया है मैंने, मैं अभी देखूँगी। दो लीटर का है लेकिन बहुत ही ज़्यादा मतलब अफोर्डेबल प्राइस में मुझे मिला तो मैं ये लेकर आ गई। और इधर ये पाँच लीटर का ऑयल जो कि मतलब दो महीने मेरा आराम से निकल जाएगा, ज़्यादा ही निकलेगा। उसके अलावा एक ये मैं डी मार्ट का ना पूरा एक किलो का पैकेट लाती हूँ, इसमें धनिया और जीरा पाउडर रहता है बस, बाकी कुछ भी इसमें गरम मसाला नहीं रहता है क्योंकि गरम मसाला वैसे भी हम लोग कम ही यूज़ करते हैं इस वजह से। और ये अच्छा भी है। साथ में ये उनकी कुटी हुई लाल मिर्च, अच्छा उनके जो खुद के प्रोडक्ट है ना वो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे। देखिए जैसे कुटी हुई लाल मिर्च है ना तो बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे घर की बनाई हुई मिर्चें होती है ना, कुछ उस तरीके की दिख रही है, इसीलिए मैं इस बार इसको लेकर आई। और साथ में मैं ये क्या का ऑयल है,
और इसके साथ ही ये है चीनी, जिसमें से मैंने थोड़ी सी यूज़ की थी कुछ मंदिर के लिए ही। साथ में ये मखाने मैं लेकर आई हूँ, तो ये प्रसाद के काम भी आएंगे और उसके साथ ही बच्चों के भी काम आएंगे, बच्चे भी खा लेते हैं शौक से। उड़द की दाल है एक किलो, ये छिलके वाली उड़द है, बेस ये सॉरी सूजी है, बेसन सूजी है। और इस बार मैं बेकरी के ये तीन ना बिस्किट लेकर आई हूँ जो कि अलग अलग फ्लेवर के हैं। अजवाइन कुकीज़ है, ये लच्छा कोकोनट कुकीज़ है और ये जीरा कुकीज़ है, ये मैं लेकर आई हूँ। और साथ में ये है कसूरी मेथी, तो ये भी डी मार्ट वालों का ही ब्रांड है। <laughs> और ये है राई, हम्म राई है। और लूज़ में जीरा लेकर आई हूँ क्योंकि जैसे खुले में ना जीरा थोड़ा ज़्यादा मिलता है इस वजह से, और ये साफ़ भी रहता है, मैंने यूज़ भी किया है। ये मसूर की दाल है और ये मूंगफली है जो कि चटनी बनाने के लिए ज़रूरत पड़ती रहती है। साथ में मैं लेकर आई हूँ बेसन जो कि शायद दो किलो है, हाँ दो किलो तो होगा, दो नहीं हुआ तो डेढ़ तो हो गई। राजमा है, इस बार ये राजमा थोड़ी ज़्यादा ही आ गई है, लेकिन हमारे यहाँ राजमा काफ़ी ज़्यादा लगती है तो इस वजह से हम ले आए। और साथ में अरहर की दाल भी ये दो किलो से ज़्यादा ही है, हाँ ये देखिए इसमें लिखा हुआ है, और ये भी ज़्यादा ही है, दोनों दालें ज़्यादा हैं। तो ये है कि ये दोनों काफ़ी ज़्यादा मतलब हमारी लगती हैं दालें, इस वजह से ये दो दालें मैं लेकर आई हूँ। साथ में एक ये बासमती चावल है ये, और ये भी डी मार्ट वालों का ही है। अभी मैं इसको फ़र्स्ट टाइम यूज़ करूँगी, इससे पहले मैं इंडिया गेट के जो बासमती होते हैं ना सुपर वाले, वो यूज़ कर रही हूँ। तो ये भी मुझे कुछ उसी तरीके के लग रहे थे, लेकिन उससे सस्ते हैं ये, तो देखूँगी यूज़ करके बताऊँगी आपको कैसे हैं। तो ये हो गया सामान। और चार किलो का मैं सर्फ का पैकेट लेकर आई थी जो कि मैं ऑलरेडी खोल चुकी हूँ। साथ ही ये वॉशरूम के लिए टॉयलेट वगैरह साफ़ करने के लिए मैं ये ब्रश लेकर आई हूँ, गाला के दो ब्रश, दोनों बाथरूम में एक एक ब्रश। ये तो इसको रख देते हैं साइड में। तो अभी कोई कुछ भी चीज़ जो है ना ओपन नहीं करी हुई है, मतलब वही होता है ना, अभी मुझे रखना है इनको, लेकिन ये मैं आराम से रखूँगी। ये सारी तो grocery shopping मैंने आपको दिखा दी है। और एक मेन चीज़ जो हमारी किचन की लाइट ख़राब हो गई थी तो हम लोग ट्यूबलाइट भी चेंज करके ले आए हैं। तो जो पहले वाली लाइट हमने लगाई थी ना, वो भी हमने डी मार्ट से ली थी, तो उनकी वारंटी होती है, अगर ख़राब हो गई इस बीच तो आप जो एक्सचेंज कर सकते हो। तो हम ले गए, उसके बदले हमने जो है मतलब नई ट्यूबलाइट ले ली थी। तो चलिए शॉपिंग मैंने दिखा दी है और अब जल्दी से जो है प्रसाद बनाना शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले मैं जो अपना किचन क्लीन कर लेती हूँ, क्योंकि ये करना ज़्यादा ज़रूरी है। और वैसे भी ऐसे वैसे किचन में मुझसे काम होने भी नहीं वाला है। और अभी कपड़े लगाए हुए थे बाहर, अचानक से ही बारिश आई है, सुबह से कोई मौसम नहीं हो रहा था, अचानक से दो तीन मिनट की बारिश आई है और कपड़े भी मुझे दोबारा सुखाने पड़ेंगे, क्योंकि आज मैंने सारे ब्लैंकेट्स वगैरह जो है ना वो सब धोने के लिए डाल दिए थे। तो चलिए धीरे धीरे काम करते हैं, उसके बाद आप लोगों से मिलती हूँ।